सो हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो आज का हमारा टॉपिक है सिंपल एयर refrigeration system, जो कि एक पार्ट है Aircraft refrigeration system का। तो आइए जानते हैं सिंपल एयर refrigeration system क्या होता है। So first point, it is the classification of the aircraft refrigeration system. मतलब कि simple aircraft refrigeration system aircraft refrigeration system का एक क्लासिफिकेशन है। मतलब कि बहुत सारे इसमें रेफ्रिजरेशन सिस्टम होते हैं, जैसे कि simple air refrigeration system, simple air evaporative refrigeration system. So आज हम जानेंगे सिंपल एयर refrigeration system के बारे में। Okay, so second point, these refrigerating system consist of the main compressor that is driven by a gas turbine, a heat exchanger, a cooling turbine and a cooling air fan. So figure के माध्यम से देखिए, मैं आपको बता देता हूँ। ये हो गया आपका मेन कंप्रेसर, ये हो गया गैस टर्बाइन। जैसे कि मेन कंप्रेसर जो है वो ड्राइवन होता है गैस टर्बाइन की वजह से। उसके बाद हीट एक्सचेंजर, ये हो गया आपका, ये, ये हो गया आपका हीट एक्सचेंजर, ये मैं एच ई से डिनोट कर दे रहा हूँ। ये हो गया आपका हीट एक्सचेंजर और एक cooling air fan. So this is your cooling air fan and this going to cabin. मैं भी आपको लोग को समझा देता हूँ फिगर। सो ये है हमारा simple air refrigeration system. So first जो एयर पास करता है वो एम्बिएंट एयर, मतलब कि सराउंडिंग से एयर ट्रांसफ़र होता है। ओके, सराउंडिंग से एयर जो पास होता है वो एम्बिएंट एयर होता है। उसके बाद एक्चुअल रैमिंग प्रोसेस होता है। तो रैमिंग प्रोसेस के दौरान एयर का जो प्रेशर होता है वो कांस्टेंट हो जाता है। उसके बाद एक्चुअल रैमिंग एयर प्रोसेस के बाद वो ट्रांसफ़र होता है मेन कंप्रेसर में, जो कि ड्रिवन बाय गैस टर्बाइन। यहाँ पे हम लोग देखे हैं। तो मेन कंप्रेसर के बाद वो जाता है कंबसन चैम्बर में, फिर वहाँ से वो हीट एक्सचेंजर के थ्रू कूल होते हुए कूलिंग टर्बाइन में जाता है। फिर कूलिंग टर्बाइन से वो कैबिन में जाता है, मतलब कि इंजन की कैबिन में। सो कंबसन चैम्बर में एयर कंप्रेस होता है कंप्रेसर से, कंप्रेसर के थ्रू। फिर यहाँ से वो हीट एक्सचेंजर में जाता है, फिर वहाँ से कूलिंग फैन के थ्रू कूल होके एयर कूलिंग टर्बाइन से कैबिन में चला जाता है। Okay, in this system the air is required for refrigeration system is taken off from main compressor. मतलब कि जो इसमें एयर रिक्वायर्ड होती है रेफ्रिजरेशन सिस्टम के लिए, उसको हम लोग Taken off from compressor, मतलब मेन कंप्रेसर से हम लोग लेते हैं। Okay, after that it further cooled in cooling turbine. उसके बाद जो ये एयर यहाँ से निकलती है कंबसन चैम्बर से मेन कंप्रेसर के थ्रू, फिर वो कूलिंग टरबाइन में कूल्ड होती है फर्दर, फिर वो कैबिन में जाती है। ओके, सो ये हो गया आपका सिंपल एयर refrigeration system. अब हम इसके टी एस डायग्राम के बारे में जान लेते हैं। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टी एस डायग्राम मस्ट होता है। ओके, सो अब हम इसका टी एस डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। सो पहले हम ले लेंगे यहाँ से एक, यहाँ से एक एस लाइन ले लेंगे, तो मैं ड्रॉ कर लेता हूँ। ओके, ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आ सके। सो ये हो गया। मैं भी आप लोग को समझा देता हूँ कि ये कैसे ड्रॉ होगा। ये हो जाएगा आपका वन, ये हो जाएगा आपका टू, यहाँ से ये हो जाएगा टू डैश, ओके, फिर ये, ये हो जाएगा आपका थ्री, ये थ्री डैश, ओके, देन यहाँ पे ये आपका पॉइंट हो जाएगा फोर, फिर यहाँ से एक लाइन आएगी नीचे स्ट्रेट। बहुत ही आसान है, आप लोग दो बार मतलब रिवीजन करेंगे, ट्राई करेंगे तो आप लोग आसानी से ड्रॉ कर लेंगे। ओके, और इसको यहाँ से ऐसे मिला दीजिएगा, फिर ये डैश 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 यहाँ कर दीजिएगा, ये हो गया आपका फाइव, ये हो गया फाइव डैश, और ये हो जाएगा आपका सिक्स। सो मैं आप लोग को समझा देता हूँ, ये हो गया टेम्परेचर, ये हो गया इंट्रॉपी। ओके, सो जो वन से टू होता है वो, वो आपका होता है एम्बिएंट एयर प्रेशर। ओके, तो ये हो जाएगा आपका एम्बिएंट एयर प्रेशर। ओके, उसके बाद यहाँ से बी टू डैश हो जाएगा आपका एक्चुअल रैमिंग प्रोसेस। ओके, ये आपको लिखना ज़रूरी है, एक्चुअल रैमिंग प्रोसेस। फिर टू से टू डैश हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका ideal ramming process. Okay, ideal ramming process. फिर यहाँ से ये आपका हो गया main compressor, main compressor. Okay, two से थ्री डैश। सो ये आपका हो गया। अब इसमें आगे बढ़ते हैं, इसके जो मेन प्रोसेस है वो मैं आपको समझा देता हूँ। ओके, मैं पेज फोल्ड कर लेता हूँ। सो ये हो गया आपका प्रोसेस। वन से टू आपका हो गया आइडियल रैमिंग प्रोसेस, वन से टू डैश हो गया आपका actual ramming process, two dash से थ्री हो गया आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन प्रोसेस, जिसमें T three dash minus T two dash M A C P, okay, working of compressor. मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ टू डैश से थ्री ऐसे। सो ये रहा आपका टू डैश से three, okay. So isentropic compression process हो गया आपका, जिसमें ये मास हो गया और प्रेशर, कंप्रेशन का प्रेशर हो गया T three dash minus T two dash, okay. Three dash से फोर हो गया आपका constant pressure heat rejection process, Q R, heat को हम लोग क्यू से डिनोट करते हैं, okay. M A C P three T three dash minus T four, okay. ये हो गया आपका T three dash minus T four, मैं आपको दिखा देता हूँ अभी, T three dash minus T four, okay. बाद फोर से five isentropic expansion process, working of turbine M A C P T four minus T five dash, okay. उसके बाद लास्ट फाइव से six dash expanded air send to the cabin, मतलब कि एक्सपेंडेड जो एयर है उसको सेंड टू द केबिन, ये लास्ट प्रोसेस है मतलब, ओके। तो ये हो जाएगा रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट, मतलब इवापोरेटर में होता है M A C P T six minus T five dash, okay. So अब हम इसके कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस के बारे में जान लेना है। तो coefficient of performance equal to होता है refrigerating effect upon work done, ठीक। So M A C P refrigerating effect किसमें प्रोड्यूस होता है, इवापोरेटर में। तो ये हो गया M A C P T six minus T five dash, M A C P T six minus T five dash, okay. और वर्क डन होता है आपका कंप्रेसर में M A C P T three dash minus T two dash, तो ये हो गया आपका M A C P T three dash minus T two dash. तो यहाँ से ये M A C P M A C P cancel हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका T six minus T five dash, ये हो गया T six minus T five dash upon T three dash minus T two dash, okay. और अगर क्यू टन का अगर कूलिंग लोड है रेफ्रिजरेटिंग सिस्टम पे, सो यहाँ पे आपका सी ओ पी हो जाएगा दो सौ दस Q upon M A C P T three dash minus T two dash, okay. So ये हो जाएगा two ten Q P into sixty, तो ये सिक्सटी क्यू है क्योंकि सिक्सटी ये हो गया आपका पर मिनट के लिए, इसलिए सिक्सटी यूज हुआ यहाँ पे, ओके। सो ये हो गया आपका, ये हो गया आपका मेन सी ओ पी।
cycle के लिए। ओके, तो यहाँ पे आपका simple air refrigeration system, okay, और ये हो गया आपका डायग्राम, ये हो गया आपका टी एस डायग्राम। मैं आपको शो कर देता हूँ अच्छे से। ओके, एंड देन इसके बाद हम लोग ये इसके सारे प्रोसेस हो गए, ये इसके सी ओ पी हो गया T six minus T five dash upon T three dash minus T two dash, और अगर क्यू टेन का लोड है तो two ten Q upon P into sixty. अब आइए हम इसके कुछ एप्लीकेशन के बारे में जान लेते हैं। ओके, कि इसका यूज कहाँ कहाँ होता है। Food preservation at low temperature, perishable food like meat, fish, bread, egg. मतलब कि इस सिस्टम का हम लोग यूज कहाँ करते हैं, फूड प्रिजर्वेशन।